Dear students, Tiya Education में आपका स्वागत है। और आज हम सीखेंगे MODALS में कैन और Could का प्रयोग। तो स्टूडेंट्स, वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि आप कैन और Could का प्रयोग जो है वो अच्छे से सीख पाएँ। और इसके साथ साथ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को भी इसको शेयर कीजिए ताकि वो भी कैन और Could का प्रयोग सीख सकें। तो स्टूडेंट्स, कैन का प्रयोग, कैन का प्रयोग जो है पहला दिया है to express present ability और कैपेसिटी। तो किसी की प्रेजेंट कैपेसिटी या एबिलिटी को शो करने के लिए हम कैन का प्रयोग करते हैं। जैसे कि आप यहाँ देखें, I can speak English, कि मैं इंग्लिश बोल सकता हूँ, तो ये उसकी क्या है, कैपेसिटी है, एबिलिटी है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ किसका यूज हुआ, कैन का। तो हम किसी की कैपेसिटी एबिलिटी को बताएँ तो वो, और वो भी प्रेजेंट की स्टूडेंट्स, तो वो क्या, वहाँ क्या किसका प्रयोग होगा, कैन का। इसी तरह से I can swim across the river, कि मैं रिवर को पार कर सकता हूँ तैर कर, तो ये भी उसकी कैपेसिटी है, तो कैन का प्रयोग होगा। तो नेक्स्ट है स्टूडेंट्स रिक्वेस्ट, और वो भी इनफॉर्मल, वो भी इनफॉर्मल रिक्वेस्ट। तो रिक्वेस्ट में क्या है स्टूडेंट्स, देखिए जैसे कि यहाँ दिया रिक्वेस्ट में कैन आई सिट हेयर, <clears throat> तो ये जो यहाँ इसने रिक्वेस्ट की है, ये रिक्वेस्ट कैसी है स्टूडेंट्स के आप यहाँ चाहे मना करें या कुछ हो, वो यहाँ पर बैठेगा। ऐसे ही can you give me a glass of water, के क्या आप मुझे एक पानी का गिलास दे सकते हैं, तो ये एक रिक्वेस्ट है। पर रिक्वेस्ट का मतलब ये है कि आप डिनाई नहीं कर सकते, जो रिक्वेस्ट की जा रही है वो आपको पूरी करनी है। तो इस बात का आपको यहाँ ध्यान रखना है कि ये जो सेंस है इनफॉर्मल जिसे कहा गया है, तो ये इसका मतलब है कि यहाँ जैसे इसने कैन आई सिट हेयर, तो ये यहाँ ये नहीं है कि वो मना कर देगा तो वहाँ नहीं बैठेंगे, तो वो तब भी वहाँ बैठेगा। इसी तरह से can you give me a glass of water, तो यहाँ उससे पानी मांगा गया है, तो वो पानी, अ, की जो रिक्वेस्ट की गई है पानी के लिए, अगर वो देता है ठीक है, नहीं तो वो खुद भी लेके पी लेगा। तो यहाँ एक कैपेसिटी से रिलेटेड बात है। नेक्स्ट आप देखेंगे परमिशन, इनफॉर्मल परमिशन लेने के लिए या फिर देने के लिए, ये भी ध्यान रखना। जैसे कि यू कैन गो नाउ, तुम जा सकते हो। आगे देखेंगे।
Ma'am can I submit my form tomorrow, कि मैं अपना फॉर्म जो है वो कल जमा करवा सकता हूँ। और मैम कहती है yes you can bring it tomorrow, कि तुम इसे कल ला सकते हो। इसी तरह से एब्सेंस ऑफ एबिलिटी, जो योग्यता है उसको हम जब यूज नहीं करते तो उसमें हम यूज करते हैं कांट, कैन नॉट, इसे हम कांट बोलते हैं students. I can't lift this bag, कि मैं इस बॉक्स, इस बॉक्स को नहीं उठा सकता। I can't understand your language, कि मैं तुम्हारी भाषा नहीं समझ सकता। तो जब एब्सेंस ऑफ एबिलिटी है, लेक ऑफ एबिलिटी है, तो वहाँ हम कांट का यूज करते हैं स्टूडेंट्स। ये भी आपने ध्यान रखना है कि जहाँ पर एब्सेंस ऑफ एबिलिटी की बात होती है तो वहाँ कांट का प्रयोग होता है। कैन नोट जिसे हम कहते हैं उसे कांट बोला जाता है जब इस तरह से इकट्ठा इसको लिखा जाता है। उसके बाद है students to express more possibility, कि ज़्यादा पॉसिबिलिटी हो कहीं तो वहाँ हम कैन का यूज करते हैं। The sky is full of clouds, के जो आकाश है वो बादलों से भरा हुआ है। इट कैन रेन टुडे, के आज बरसात हो सकती है। तो यहाँ ज़्यादा संभावना शो की गई है। तो ये आपने जो रूल्स पढ़े स्टूडेंट्स, पहला है प्रेजेंट एबिलिटी को दर्शाने का, दूसरा है रिक्वेस्ट इनफॉर्मल, परमिशन वो भी इनफॉर्मल, एब्सेंस ऑफ एबिलिटी और टू एक्सप्रेस मोर पॉसिबिलिटी। आइए अब सीखते हैं कुड का प्रयोग। कुड जो है स्टूडेंट्स कैन की पास्ट फॉर्म के रूप में यूज होता है। तो यहाँ हम पास्ट एबिलिटी के बारे में बताएंगे। किसके बारे में बताएंगे? पास्ट एबिलिटी के बारे में। I could swim when I was young, मैं जब जवान था तो मैं तैर सकता था। तो यहाँ पास्ट एबिलिटी के बारे में बताया। To express polite request, polite request के बारे में बात है। Could you tell me the time please, तो ये पोलाइट रिक्वेस्ट आप देखते हैं कई बार यूज होती है, विल में भी, वुड में भी, और यहाँ कुड में भी आई है। तो पोलाइट रिक्वेस्ट जब यूज होती है तो आप देखते हैं यहाँ ये इस तरह से प्लीज़ लिखा होता है, तो वो पोलाइट रिक्वेस्ट होती है। Could you tell me the time, क्या तुम मुझे समय बता सकते हो। तो वो पोलाइट रिक्वेस्ट जब है तो कुड का प्रयोग यहाँ पर हम कर सकते हैं। आगे है students to express a wish, कोई इच्छा बताने के, जाहिर करने के लिए। I wish I could go on a long holiday with my family. तो यहाँ आप देख सकते हैं कि उसकी इच्छा है कि वो लंबी छुट्टियों पर अपने परिवार के साथ जा सके। उसके बाद है पॉसिबिलिटी, उसमें थी मोर पॉसिबिलिटी, यहाँ है possibility. If we had money, अगर मेरे पास धन हो, होता, we could buy that house, मैं इस घर को खरीद लेता, खरीद सकता था। तो ये पॉसिबिलिटी है, पास्ट की पॉसिबिलिटी है, ये आपने ध्यान रखना है। उसके बाद है टू एक्सप्रेस द परमिशन, To express the permission in the past. Past में कोई परमिशन की बात है। I could go into her room any time, कि मैं उसके कमरे में कभी भी जा सकता था, मतलब ये पास्ट की बात है कि मैं उसके कमरे में कभी भी जा सकता था, वो पास्ट की अपनी बात को एक्सप्रेस कर रहा है। तो उसके बाद है कैन, कैन के पास्ट टेंस के रूप में कुड का प्रयोग होता है, ये अभी मैंने आपको बताया था। तो he said that he could go. तो ये कुछ रूल्स हैं स्टूडेंट्स जो आपको ध्यान रखने हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आए होंगे और अच्छे से आप इन्हें सीख लेंगे। इसके साथ साथ स्टूडेंट्स चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और मेरा मैसेज आपके लिए कि आप हर रोज़ मेडिटेशन कीजिए, मेडिटेशन को अपने जीवन में लाइए, क्योंकि मेडिटेशन हमारे जीवन के लिए बहुत उपयोगी है। और इसलिए आप समय ज़रूर निकालें, सुबह शाम जब भी आपको समय लगता है, और मेडिटेशन किया कीजिए ताकि आप अपने जीवन को एक उच्च श्रेणी में, हाई क्वालिटी में ले जाएं और अपने आप को पीसफुल, जॉयफुल और जील आपके जीवन में हो। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।